तक की सबसे बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए आया है और ख़ास तौर पर जो है शिक्षक भर्ती से रिलेटेड जो है बहुत बड़ी अपडेट है। और आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है 200 से अधिक पदों की भर्ती CGPSC के द्वारा जो है हो सकता है। तो CGPSC में जो है 200 पदों पर कौन-कौन से पोस्ट हैं जिस पर भर्ती होगा और इसमें सबसे बड़ी मेन इम्पोर्टेंट है आपका ये नोटिफिकेशन जो छत्तीसगढ़ में जो बहत्तर प्रतिशत आरक्षण को लगा सबसे बड़ा झटका, अब 50 प्रतिशत तक होगा आरक्षण और बारह हज़ार चार सौ नवासी जो शिक्षक भर्ती होना है नोटिफिकेशन कुछ ही दिनों में जारी होने वाला है, वो आपका जो है स्थगित हो सकता है आरक्षण मामले को मद्देनज़र रखते हुए, आरक्षण मामले को देखते हुए। और अभी आपका रिसेंट में जो है 18 सितंबर को जो है CG TET exams qualify हुआ। ऐसे में जो स्टूडेंट जिनका यदि CG TET एग्ज़ाम्स भी क्वालिफाई होता है, लेकिन यदि शिक्षक भर्ती परीक्षा आपका यदि स्टे लग जाता है, स्थगित हो जाता है, तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी आ, बुरी खबर है। एक तरह से कहे तो आरक्षण मामले में जो है शिक्षक भर्ती एग्ज़ाम जो है फंस सकता है। तो ये सभी मामला क्या है, आप बहत्तर प्रतिशत जो आरक्षण था वो पचास प्रतिशत कैसे हो गया, क्या क्या है, कौन कौन से कैटेगरी वाले स्टूडेंट को कितना प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है और शिक्षक भर्ती किस तरह से स्थगित जो है हो सकता है, हो सकता है या फिर नहीं हो सकता, सभी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। लेकिन 90% चांस है कि स्थगित हो सकता है। तो यह मामला बहुत गंभीर है, वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आप लोगों को हर एक जानकारी मिल पाए। साफ साफ इसमें कहा गया है कि छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का जो है बड़ा निर्णय आया है। सरकार के जो अंठावन प्रतिशत आरक्षण को किया गया जो है ख़त्म, सरकार ने जो अंठावन प्रतिशत आरक्षण किया था उसको ख़त्म कर दिया गया है। तो इसके बात करें कि क्या-क्या इसमें जो है नोटिफिकेशन में दिया गया है, तो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने जो है आरक्षण को चुनौती देने वाली याचिका पर सोमवार को महत्वपूर्ण फैसला दिया है। जी चीफ जस्टिस ए के गोस्वामी व जस्टिस पी पी साहू के डिवीज़न बेंच ने राज्य में जो अंठावन प्रतिशत आरक्षण को असंवैधानिक करार दिया है। वहीं दूसरी ओर राज्य सरकार ने कहा कि हाई कोर्ट के इस निर्णय के विरुद्ध वह सर्वोच्च न्यायालय जाएगी। वर्ष 2012 में राज्य के तत्कालीन भाजपा सरकार ने सरकारी नियुक्तियों के साथ साथ मेडिकल, इंजीनियरिंग व अन्य कॉलेजों में प्रवेश के लिए आरक्षण की व्यवस्था को 50 प्रतिशत से बढ़ाते हुए जो है अंठावन प्रतिशत कर दिया था। राज्य सरकार के इस फैसले को चुनौती देते हुए डॉक्टर पंकज साहू, अरुण कुमार पाठक एवं अन्य ने अधिवक्ता मतीन सिद्दीकी सिद्दीकी और विनय पांडे के जरिए जो है छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में जो है याचिका दायर की थी।
याचिकाकर्ताओं ने सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का हवाला देते हुए कहा कि 50 प्रतिशत से ज़्यादा आरक्षण की व्यवस्था करना सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के विरुद्ध और असंवैधानिक है। सुनवाई के बाद डिवीज़न बेंच ने फैसले को सुरक्षित रख लिया। सोमवार को इस पर निर्णय सुनाया। वर्ष 2012 में, यह जो 2012 की बात है, लेकिन जो है भूपेश सरकार ने आरक्षण बढ़ाकर कर दिया था बहत्तर प्रतिशत। तो भूपेश सरकार ने 15 अगस्त 2019 को आरक्षण के दायरे को बहत्तर प्रतिशत तक पहुंचा दिया था। सीएम बघेल ने एससी वर्ग को, एससी वर्ग के बारह आरक्षण को बारह प्रतिशत से बढ़ाकर तेरह प्रतिशत और ओबीसी वर्ग के आरक्षण को चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर जो है सत्ताईस प्रतिशत करने की घोषणा की थी। इसके बाद राज्य में आरक्षण का दायरा अंठावन प्रतिशत से बढ़कर बहत्तर प्रतिशत पहुंच गया। भूपेश सरकार के इस फैसले को भी कोर्ट में चुनौती दी गई है। तो भूपेश भूपेश बघेल, माननीय श्री मुख्यमंत्री बघेल के द्वारा जो है बहुत ही अच्छा निर्णय फैसला लिया गया था, लेकिन इसको जो है हाई कोर्ट ने बहत्तर प्रतिशत से पचास प्रतिशत कर दिया है। आरक्षण की व्यवस्था की बात करें तो बारह प्रतिशत अनुसूचित जाति के लिए, बत्तीस प्रतिशत जो है अनुसूचित जनजाति के लिए और चौदह प्रतिशत ओबीसी वर्ग के लिए है। तो यही पचास प्रतिशत आरक्षण को लेकर जो है आ, इस वक्त आप लोगों के लिए जो टीचर्स भर्ती होना है उसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है हो सकता है। तो जो भी स्टूडेंट टीचर भर्ती परीक्षा में एग्ज़ाम दिए हैं, ये मामला जो है स्थगित हो सकता है आपका टीचर भर्ती परीक्षा भी इसी आरक्षण को देखते हुए, और जिनका सिलेक्शन होने वाला रहेगा उनका सिलेक्शन भी अब जो है नहीं हो पाएगा। तो जो भी स्टूडेंट छत्तीसगढ़ में जो है टेट का एग्ज़ाम दिए हैं और टीचर भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आरक्षण को जो है आप लोगों का कम कर दिया है। पहले जो बढ़ाया था मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा एक अच्छा निर्णय फैसला जो लिया गया था उसे अब फिर से हाई कोर्ट ने जो है कम कर दिया है। तो क्या टीचर भर्ती परीक्षा में स्टे लगेगा, स्थगित होगा या फिर नहीं होगा? तो आपको बताना चाहता हूँ इस पर अभी ऑफिशियल कुछ भी नहीं कहा गया, और मैं भी आपको बताना चाहता हूँ कि इस पर जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया कि स्टे लग सकता है या फिर नहीं लग सकते, लेकिन जहाँ तक देखें तो स्टे जो है नहीं लगेगा। टीचर भर्ती परीक्षा की तैयारी जैसे आप एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं वैसे ही करना जो है शुरू कीजिए, और टेट का रिज़ल्ट जो है आपका पंद्रह से बीस दिनों में जो है जारी होने वाला है और उस, इसके साथ ही मॉडल आंसर भी आने वाला है। तो बस आप लोगों को एग्ज़ाम्स की तैयारी करना है ताकि आप लोगों का सिलेक्शन जो है हो जाए। यदि आप अभी से एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करेंगे, तैयारी करेंगे, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। और ये यदि यदि आप ये सोचेंगे नोटिफिकेशन के इंतज़ार में यदि आप बैठे रहेंगे तो सिलेक्शन जो है नहीं हो पाएगा। तो नोटिफिकेशन के इंतज़ार में जो है मत बैठे रहिए, एग्ज़ाम्स की तैयारी कीजिए। और सी जी टेट की कटअप लिस्ट की बात करें तो यदि आप जनरल कैटेगरी में आते हैं तो आपका अंक नब्बे नंबर है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट का पचासी में, एससी कैटेगरी स्टूडेंट का पचहत्तर में और एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट का सत्तर में। यदि आपका इतना अंक आता है तो आपका सिलेक्शन जो है ईज़िली आसानी से जो है हो पाएगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है देखने को नहीं मिलेगा। तो इतना ही अंक यदि आपका बन रहा है तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो आई हो <clears throat> तो आई होप जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को बताया, सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए। अगर जानकारी आप लोगों को पसंद है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। तो वीडियोस को शेयर करने के लिए मत भूलना और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि <clears throat> ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आप लोगों को जानकारी जो है सबसे पहले मिल सके। और प्लीज़ वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो और कोई भी क्वेश्चन आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो बेझिझक आप जो है कमेंट कर सकते हैं और आप सभी के कमेंट का मैं रिप्लाई अवश्य करूंगा। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है शेयर कीजिए ताकि मैं <clears throat> ताकि मैं आप लोगों को और अच्छी अच्छी जानकारी जो है दे सकूं। तो यही अपडेट था और कुछ भी इस संबंध में नया अपडेट निकल कर आएगा तो मैं आप सभी को बता दूंगा। धन्यवाद आप सभी स्टूडेंट का। So thank you.